नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MD Classes के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, एक बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है पार्टनरशिप, जहां से रेलवे परीक्षा में एक क्वेश्चन तो देखने को जरूर मिलते हैं। ऐसा नहीं है कि सारे ही शिफ्टों में ये क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, बट ये जरूर होता है कि जब भी ये क्वेश्चन आता है तो जिन बच्चों ने नहीं पढ़ रखा है वो इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाते, जबकि बड़ा आसान सा चैप्टर है। हमने जैसे सारे के सारे टॉपिक्स का कुछ ना कुछ यूनिक तरीका सीखा हुआ, वैसे इसका भी एक यूनिक तरीका है और आसानी से आप सारे के सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। हम इसको पूरा डिटेल के साथ इस वीडियो में देखने वाले हैं, तो सभी लोग पूरी तरीके से तैयार हो जाइए। Good morning to all of you, everyone and everybody. Good morning everyone, good morning, good morning, good morning. एक बार जल्दी से सभी लोग आ जाइए और सभी लोग जुड़ते रहिए, फिर स्टार्ट कर देते हैं आज का सेशन। बट इससे पहले अभी तक जितने बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन पे क्लिक करिएगा और कॉपी और पेन लेके साथ में आपको बैठना है ताकि पूरा पार्टनरशिप यहाँ पे खत्म करेंगे। रेडी एवरीवन? पक्का है? सभी लोग तैयार हो भैया? चलो स्टार्ट कर देता हूँ, समझते हैं क्या मामला है और कैसे कर पाएंगे। एकदम ध्यान से समझिएगा, कोई बातें नहीं, सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान, ताकि ये पार्टनरशिप हम आधे घंटे के अंदर अंदर खत्म करने की कोशिश करें। और जरा समझते हैं पार्टनरशिप क्या होता है। पार्टनरशिप का मतलब होता है साझेदारी। क्या होता है भैया पार्टनरशिप का मतलब? साझेदारी। अब साझेदारी मतलब क्या होता है? साझेदारी मतलब होता है जब हम कोई चीज साझे में करते हैं। जैसे होता नहीं कि हमारे पास कोई बिजनेस हो तो हमने किसी को पार्टनर बना लिया कि भैया चलो तुम हमारे पार्टनर हो, हम दोनों मिलके काम स्टार्ट करेंगे। अब जितने जितने हिसाब से हम लोग पैसा लगाया जाएगा उस हिसाब से अपना जो भी हमारा प्रॉफिट होगा उसको बांट लिया जाएगा, ये चीज हो जाता है। अब इसमें कैसे हम इस चीज को करते हैं जरा समझना। तो हमेशा एक फॉर्मूला याद रखना कि इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम बराबर प्रॉफिट। अगर आपको ये फॉर्मूला पता है तो आप दुनिया का कोई भी जो क्वेश्चन है पार्टनरशिप का वो विद इन अ सेकेंड बिल्कुल आसानी से बिना किसी प्रॉब्लम के आराम से सॉल्व कर सकते हो, अगर आपको ये फॉर्मूला पता है तो। इन्वेस्टमेंट मतलब क्या होता है? जितना आपने निवेश किया है वो, मतलब आपने अगर सौ रुपया निवेश किया तो इन्वेस्टमेंट आपका सौ हो गया, इनटू समय, जितने समय के लिए आपने करा बराबर जितना आपको लाभ हो रहा है वो। एज एग्जाम्पल, मैं एकदम ध्यान से जरा एग्जाम्पल करता हूं, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा भाई इतनी बात? ये तो समझ गए ना, फॉर्मूला है, रटना नहीं है कि रट रहा है अरे यार चलो रटे पड़े हैं, रटे पड़े हैं, रटे पड़े, रटना नहीं इस फॉर्मूले को, सिर्फ समझो फॉर्मूले को, आराम से क्वेश्चन सॉल्व कर लो। अब जरा समझो यार इस चीज को, मान लो मैंने सौ रुपया लगाया और एक महीने के लिए लगाया तो मुझे क्या सौ रुपया ही मिलेगा कि नहीं मिलेगा? बट मैंने समय को बढ़ा दिया, अब बताओ मुझे क्या दो सौ मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा? अब मैंने अगर रुपए को भी बढ़ा दिया, दो सौ रुपए लगा दिया दो महीने के लिए, अब तो मुझे चार सौ मिल जाएगा। मतलब जिस हिसाब से मैं इन्वेस्टमेंट बढ़ा रहा हूं मेरा प्रॉफिट भी बढ़ते जा रहा है, और अगर मैं टाइम बढ़ा रहा हूं तो भी मेरा प्रॉफिट बढ़ रहा है। इसका मतलब investment is directly proportional to profit and time is also directly proportional to profit. तभी मैं कहता हूं इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम बराबर प्रॉफिट। बोलो ये बात सबको समझ में आया कि नहीं आया भाई?
ये सबसे बेसिक कॉन्सेप्ट था जो पार्टनरशिप अगर आप सॉल्व कर रहे हो, पार्टनरशिप अगर आप स्टार्ट कर रहे हो, पार्टनरशिप अगर आप देख रहे हो, तो सबसे जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, अरे हाँ या ना जरा कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, सबको समझ में आया कि नहीं आया, ये छोटा सा जो कॉन्सेप्ट है वो। अब इसको नोट करो और अगर सभी का सभी की इजाजत हो तो फिर स्टार्ट कर देते हैं आज का हमारा यहाँ पे पहला क्वेश्चन जो कि आपका पार्टनरशिप से संबंधित। और पहला क्वेश्चन क्या है जरा उस पर नजर घुमाते हैं और जरा देखते हैं क्या कहता है भाई, जरा समझो इस क्वेश्चन को। बीना और मीना दो व्यक्ति हैं, कोई बुटीक स्टार्ट करती हैं और जो इन्वेस्टमेंट है वो कितना कितना है, पैंतीस और छप्पन हजार रुपए का। जो प्रॉफिट हुआ उसमें बीना को मिला है साठ हजार रुपए। तो ये बताओ कि आपका टोटल प्रॉफिट कितने का होगा। क्वेश्चन समझ गया कि नहीं समझ गया? हमारे पास दो व्यक्ति हैं, जरा दोनों व्यक्तियों पे ध्यान दीजिए भैया। एक हो गया हमारे पास बीना, एक हो गई हमारे पास मीना। करने का तरीका क्या है जरा समझो कि करने का क्या तरीका है, हम क्वेश्चन को आसानी से कैसे कर पाएंगे। पहले सभी के सभी कमेंट बॉक्स में इसका आंसर कमेंट करो यार, क्या हो सकता है इस क्वेश्चन का सही आंसर। हर बच्चे का कमेंट आना चाहिए बिना किसी रुके, बिना किसी प्रॉब्लम के, हर बच्चे का कमेंट यहाँ पे आंसर आना चाहिए। चलो भैया और जरा समझते हैं कि कैसे कर पाएंगे यार। बीना ने लगाया पैसा पैंतीस हजार रुपया और इन्होंने लगाया पैसा छप्पन हजार रुपया। ये बताओ कि क्या इस क्वेश्चन में समय की बात किया गया है क्या, कि समय दो साल है, पांच साल है, दस साल है, कुछ भी समय की बात किया गया है क्या? अगर कभी भी क्वेश्चन में समय की बात नहीं किया जाता है तो ऑलवेज ये बात याद रखना कि हम हमेशा एक साल ही उसको ले लेते हैं। समझ में आया कि नहीं आया? जैसे सिंपल और कंपाउंड इंटरेस्ट में अगर वो कभी भी ये नहीं बताता कि भैया ये सिंपल इंटरेस्ट है कि ये कंपाउंड इंटरेस्ट है, तो ऑलवेज आप क्या करते हो, उसको सिंपल इंटरेस्ट ही तो ले लेते हो, है कि नहीं है? तो वही चीज यहां पे भी, अगर उसने समय नहीं बताया तो हमने सीधे साधे एक काम ये कर लिया कि समय को एक सालों का ले लिया। समझ में आ गया? अब क्वेश्चन खत्म हो गया। रेशियो देखो जरा कि किस रेशियो में इन्होंने यहां पे पैसा लगा रखा है, तो जरा देखो तीन जीरो से ये तीन जीरो कटा, किससे काटे ये, सात पच्चे पैंतीस, सात अठे छप्पन, यानी इनको पांच रुपया प्रॉफिट में मिलना चाहिए था और इनको आठ रुपया प्रॉफिट में मिलना चाहिए था। क्यों मिलना चाहिए था? बस इसी वजह से मिलना चाहिए था कि किनका इन्वेस्टमेंट टू टाइम है पांच और इनका इन्वेस्टमेंट टू टाइम है आठ। जिस हिसाब से इन्वेस्टमेंट टू टाइम उसी हिसाब से प्रॉफिट होगा कि नहीं होगा भैया, हाँ या ना में? बिल्कुल, बस क्वेश्चन खत्म हो गया। बीना का हिस्सा है साठ हजार रुपया, मतलब इस पांच की वैल्यू उसने कहा है कि साठ हजार रुपया है, यानी एक की वैल्यू बारह, यानी बारह सौ होगी कि नहीं होगी भैया? बारह पंचे साठ, तो अगर एक की वैल्यू बारह सौ हमें चाहिए तेरह की वैल्यू, टोटल प्रॉफिट कितना हुआ? तो आठ और पांच तेरह हुआ, तेरह रेशो की वैल्यू तेरह गुणे बारह सौ, यही आपका आंसर आ जाएगा, है ना। तो तेरह का तेरह दूनी छब्बीस आएगा दो, तेरह क्रम तेरह और चौदह पंद्रह, यानी पंद्रह हजार छह सौ रुपया का टोटल प्रॉफिट हुआ। यहां पे यही क्वेश्चन आपका खत्म हो जाएगा।
देखिए भैया तेरह दूनी छब्बीस है ना, और तेरह एक नम तेरह चौदह पंद्रह, भैया यहाँ पे यहाँ बारह सौ नहीं बारह हजार करना पड़ेगा आई थिंक, तभी जाके मामला, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बारह हजार होगा तो बारह पंचे साठ, तो एक लाख छप्पन हजार रुपए का हमें टोटल यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है। ये सबसे बेसिक क्वेश्चन था, सबसे आसान सा क्वेश्चन था, जो लगभग लगभग भारत के हर भारतीय भाई बहनों को इसका आंसर आराम से समझ में आ गया होगा। अगर पहला क्वेश्चन सभी को समझ में आ गया है तो हाँ या ना में कमेंट कर दीजिए, फिर हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और फिर आपको समझाते हैं अगला क्वेश्चन क्या होता है। देखो जिनको नहीं समझ में आया, मैं एक और बेसिक सा क्वेश्चन मैंने ले रखा, जरा उस क्वेश्चन पे आपकी नजर में लेकर जाता हूं और आपको जरा उस क्वेश्चन की तरफ मैं यहाँ पे दिखाता हूं कि क्या है ये क्वेश्चन। ए और बी दो साझेदार है, पचास हजार और चालीस हजार रुपए का इन्होंने इन्वेस्टमेंट करा, वर्ष के अंत में मुनाफे का अनुपात क्या होगा, ये क्वेश्चन पूछा गया। वर्ष लिख दिया यानी एक साल की बात हो रही है, पहले ने लगाया है पचास हजार रुपया और दूसरे ने लगाया है चालीस हजार रुपया, तो हम जीरो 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 काट दे कि नहीं काट दे, जिस अनुपात में इन्वेस्टमेंट उसी अनुपात में प्रॉफिट। अरे बोलो हाँ या ना, अगर समय बराबर होगा तो दोनों तरफ समय एक एक साल का है यानी समय बराबर, तो प्रॉफिट होगा पांच और चार, ऑप्शन नंबर ए। बोलो अब समझ में आया कि नहीं आया ये वाला जो कॉन्सेप्ट था, अब एकदम क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा कि हम कैसे कर पाएंगे, किस तरीके से समझ पाएंगे, क्लियर है। ये तो बेसिक क्वेश्चन है जो प्रॉफिट एंड लॉस में आपको आना चाहिए और आराम से ये क्वेश्चन कर लेते हो। अब थोड़ा सा एडवांस लेवल के क्वेश्चन पे भी बढ़ेंगे और चीजें और भी कई सारी यहाँ पे समझेंगे कि हम क्या-क्या चीजें कर पा रहे हैं, कैसे कैसे चीजें हम समझ पा रहे हैं। जैसे अगला क्वेश्चन आ जाओ, पढ़ो भैया इस क्वेश्चन को, शानदार क्वेश्चन है, जबरदस्त क्वेश्चन और जिंदाबाद वाला भी क्वेश्चन है, एकदम ध्यान से पढ़ लीजिए, मजा आ जाएगा आपको कि हाँ सर जी वाकई बहुत शानदार सा क्वेश्चन था, हम इजी तरीके से कर पाए और आसानी से समझ भी पाओगे कि हाँ क्या हो रहा आखिर इस क्वेश्चन में। चलो एवरीवन is ready, चलो भैया आओ जरा समझो। एबीसी ने पांच छह के अनुपात में पैसा लगाया और मुनाफा इतने के हुआ, समय बताओ क्या होगा। अच्छा हमने क्या बताया था, इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम बराबर प्रॉफिट, बताया था कि नहीं बताया था। हमारे पास क्या दे दिया, इन्वेस्टमेंट, हमारे पास क्या दे दिया, प्रॉफिट, पूछा क्या गया, टाइम। तो भैया टाइम क्या होगा, टाइम होगा प्रॉफिट अपान इन्वेस्टमेंट, होगा कि नहीं होगा, बस खत्म हो गया। तो प्रॉफिट अपान इन्वेस्टमेंट ये पहला हो गया, प्रॉफिट अपान इन्वेस्टमेंट ये दूसरा हो गया और प्रॉफिट अपान इन्वेस्टमेंट ये तीसरा हो गया। बोलो क्या इतनी बात सबको समझ में आ गई? अरे हाँ या ना, बस क्वेश्चन खत्म हो गया। प्रॉफिट पांच का, इन्वेस्टमेंट पांच का, प्रॉफिट तीन का, इन्वेस्टमेंट छह का, प्रॉफिट बारह का, इन्वेस्टमेंट आठ का, बस यही रेशियो अपन को निकालना, बस क्वेश्चन खत्म। तो पांच से पांच काटा एक हो गया, तीन दूनी छह हो गया, चार दूनी आठ और चार तिया बारह, ये तीन बटे दो हो गया। सभी में दो का मल्टीप्लाई कर दोगे मामला फिट हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा दो एक और तीन। सबको समझ में आ गया? कर पाए कि नहीं कर पाए? लग रहा है आसान कि सर जी वाकई ये तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है भैया, और कितने आसानी से सॉल्व हो रहा, मतलब कुछ भी नहीं हो इस क्वेश्चन में, है कि नहीं है? बोलो हाँ या ना।
एकदम क्लियर, पक्का है, सबको समझ में आ रहा है? बोलो भाई हाँ या ना में सबको समझ में आ रहा है? बिल्कुल समझ में आ रहा है। चलो ठीक है, अब आते हैं अगले वाली बात पे, जरा समझते हैं अगली वाली बात को, जरा ध्यान से देखते हैं कि कैसे हो पाएगा, कैसे समझ पाते हैं अगला क्वेश्चन। बोलो भाई, क्या सभी को पार्टनरशिप आसान लग रहा है कि नहीं लग रहा? आप लग रहा है ना? एक फॉर्मूला देखो, मैंने आपको हर चैप्टर में, अगर एवरेज की बात करते हैं तो वहां भी मैंने आपको एक ही बात बताई थी, एज की बात करते हैं तो वहां पे मैंने आपको एक ही बात बताई थी। हर जगह सिर्फ एक काम, एक बात, एक चीज ध्यान से समझो और क्वेश्चन को आराम से लेके चल जाओ, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। नेक्स्ट पे आ जाओ। ए साढ़े चार सौ रुपए के साथ एक व्यवसाय शुरू कर दिया, कुछ समय के बाद तीन सौ रुपए के बाद साथ बी आ गया और साल के अंत में जो मुनाफा वो दो और एक के हुआ, तो आखिर बताओ बी आया कब? ये क्वेश्चन है, अगला टाइप का क्वेश्चन है, जरा जल्दी से बताओ कैसे कर पाओगे। जितने बच्चों को आता है तो ठीक है, कमेंट बॉक्स में आंसर कमेंट कर दो, नहीं आता तो फिर हम तो देख ही रहे हैं ना कि कैसे कर पाएंगे आखिर इस क्वेश्चन को, है कि नहीं है। देखो भाई आ रहा है समझ में, क्या हो पा रहा है, नहीं ना? चलो ये बताओ कितने सालों की बात कर रहा है इस क्वेश्चन में। कहोगे भैया ये तो बारह साल की, यानी एक साल, सॉरी बारह महीने यानी एक साल की बात कर रहा है, ठीक है। आओ, ए ने साढ़े चार सौ रुपया लगाया और पूरा का पूरा बारह महीने का पूरा मामला इनका चला। अब हमने एक साल को बारह महीने क्यों लिखा? क्योंकि यहां पे यही तो पूछा गया कि बी कितने समय के बाद आया, और बी कुछ समय के बाद आता है यानी कुछ महीनों के बाद आता होगा, तो आखिर हमको महीना लाना ही लाना था, तो हम पहले से ही क्यों ना महीना लिख दें। और बी आया है तीन सौ रुपए के साथ, बट कितने समय का लिए वो रहा है वो हमें नहीं पता, हमने मान लिया एक समय के लिए रहा। Investment into time, investment into time बराबर प्रॉफिट का रेशियो। खत्म क्वेश्चन। जीरो से जीरो काटो, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, दो छक्का बारह, दो तियाएं छह, तीन त्रिका नौ, यानी x की वैल्यू आ गई नौ, यानी बी नौ महीने तक का पैसा लगाया होगा। तो कितने महीने के बाद आया होगा? भाई सीधी सी बात बोलोगे आफ्टर थ्री मंथ, बस यही आंसर होगा। यही आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि बी आखिर कितने महीनों के बाद शामिल हुआ, कब शामिल हुआ, तो तीन महीने के बाद। क्यों? क्योंकि बी का पैसा लगा है नौ महीनों के लिए। अब नौ महीने के लिए पैसा लगा, एक साल में कुल बारह महीने होते हैं, अगर नौ महीने के लिए पैसा लगा है यानी कि वो तीन महीने बाद आया होगा। बोलो क्या ये कॉन्सेप्ट समझ पाए कि नहीं समझ पाए, आसान लगा कि नहीं लगा? क्या ये बार बार जो चीज कह रहे थे सर जी पार्टनरशिप पढ़ाओ, पार्टनरशिप पढ़ाओ, पार्टनरशिप पढ़ाओ, क्या अब पार्टनरशिप की धज्जी उड़ रही है कि नहीं उड़ रही है? पूरा समझ में आ रहा है? हाँ, कैसे हो पा रहा, क्या हो पा रहा, कहाँ नहीं हो पा रहा। आओ जरा नेक्स्ट पे आ जाओ। अब आप ही को लगाना हर क्वेश्चन और आप ही को देखना भाई कैसे कर पाएंगे, एकदम ध्यान से करना और बिल्कुल आसानी से कर पाओगे, बिना किसी परेशानी, बिना किसी दिक्कत के। कोई घबराना नहीं किसी क्वेश्चन में कि अरे सर जी कैसे कर पाएंगे, कैसे कर पाएंगे। एकदम आसान है हर क्वेश्चन, एकदम ईजी है, एकदम ईजी तरीके से हर क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। आओ ए और बी किसी व्यवसाय में पांच और छह के अनुपात में पूंजी लगा दिए, इन्वेस्टमेंट दे दिया। नौ महीने के बाद ए ने अपना पैसा वापस ले लिया और पांच और नौ के अनुपात का मुनाफा मिला। बी कितने समय के लिए पूंजी लगाया था, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। आओ जरा देखते हैं। पहला अनुपात है पांच और छह का, ठीक, उतना क्लियर। अच्छा, नौ मही-, नौवें महीने की समाप्ति पर, यानी ए ने पूरा का पूरा पैसा नौ महीनों तक के लिए लगाया है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो बी ने कितने समय के लिए लगाया पैसा ताकि जो उनको प्रॉफिट हुआ वो पांच और नौ का हुआ? यही तो क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि बी ने कितने समय के लिए पूंजी लगाई है। पांच से पांच काटा, तीन त्रिक तीन दूनी छह, तीन त्रिक का नौ, और मल्टीप्लाई करोगे नौ त्रिक सत्ताईस बटे दो, एक्स की वैल्यू आ जाएगी सत्ताईस बटे दो। ये क्वेश्चन में थोड़ा सा डाटा आगे पीछे शायद है, इसी वजह से आंसर आपका ऐसा आ रहा है। डाटा अगर इसमें क्लियर होता, क्योंकि मैंने ये क्वेश्चन बनाया होगा तो डाटा मैंने ध्यान नहीं दिया है, तो डाटा इसीलिए थोड़ा आगे पीछे, इसी वजह से आपका आंसर ऐसा आ रहा। परेशान ना होना कि ओ माई गॉड ऐसा आंसर कैसे आ गया, ये तो कभी हो ही नहीं सकता जिंदगी में, ऐसा कोई बात नहीं है। बिल्कुल हो सकता है, अगर डाटा गलत हो रहा तो आराम से कुछ भी हो सकता है। समझ पाए कि नहीं समझ पाए, बोलो भैया। पहली बात तो कमेंट ना रुके, और कमेंट अगर नहीं रुक रहा है तो साथ ही साथ सभी के लाइक्स बढ़ने चाहिए, जितना दम हो सके उतना लाइक्स कर दो, और एक बार शेयर तो मारो कम से कम दादा लोग, एक बार इतना शेयर मारो कि मजा आ जाए। अभी हम यूपीएसआई भी लेकर आ रहे हैं, ग्रुप डी भी लेकर आ रहे हैं, एनटीपीसी का सीबीटी टू भी लेकर आ रहे हैं। मतलब अगर हमने सीबीटी वन वाले बच्चों का यहाँ पे नैया पार कराया है तो सीबीटी टू वालों को ऐसे ही नहीं छोड़ने वाले कि ऐसे ही छोड़ दे बस यहाँ जाओ कुछ नहीं, क्योंकि मेन तो सीबीटी टू है, है कि नहीं है। वहां पे तो फोड़ना ही फोड़ना है, चाहे कुछ भी हो जाए। हो तैयार कंप्लीट कि हाँ करना है सर जी, ग्रुप डी लेकर आओ, चाहे एनटीपीसी सीबीटी टू लेकर आओ, चाहे यूपीएसआई लेकर आओ, हर बात में तहलका मचानी है कि नहीं मचानी है, मचाना है ना। तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन लोग को बढ़ जाना है। थोड़ा सा टाइप अलग हो रहा है बट घबराना नहीं है ऐसे क्वेश्चन में कि आखिर क्या होगा, कैसे कर पाएंगे। और भैया ये लाइक शेयर नहीं करे तो एक बार जरा इनके लिए बम फोड़ दिया जाए सभी को लिए, और एक बार लाइक भी कर दो। जो बच्चा नया होगा वो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकॉन पे क्लिक कर लेना ताकि हर वीडियोस की प्रॉपर नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। आठ लाख साठ हजार बच्चों का परिवार हो चुका है। इस महीने का टारगेट हमारा वन मिलियन का है कि कंप्लीट कर दे हम वन मिलियन, और कंप्लीट करने के साथ साथ जितने भी तहलके वाली बातें हैं वो सब हम यहाँ पे शुरुआत कर दे। अगला क्वेश्चन पे आ जाओ जरा, देखते हैं क्या कहता है भाई अगला क्वेश्चन। चार दूध वाले हैं, एक चरगाह को किराए पर लेते हैं। चरागाह मतलब एक कोई जगह ले लिया जहां पे चारा वगैरह है या फिर घास वगैरह पूस वगैरह, तो उनको किराए पे ले लिया। ए ने अपने अट्ठारह गाय चार महीने के लिए, पच्चीस गाय तीन दो महीने के लिए, अट्ठाईस गाय पांच महीने के, ऐसे ऐसे सभी ने रख दिया। अच्छा ये बताओ ध्यान से कि अगर ए ने अट्ठारह गाय चार महीने के लगा तो जिसके पास रखा होगा, जैसे मान लो मेरा चरागाह था पूरा का पूरा, उसने अट्ठारह गाय लाया चार महीने के लिए, तो मेरा इन्वेस्टमेंट हो गया अट्ठारह गाय चार महीने के लिए, इन्वेस्टमेंट टू टाइम बराबर प्रॉफिट।
समझ में आया कि नहीं समझ में आया? अरे यही तो समझना था इस क्वेश्चन में। उसने गाय के चक्कर में फंसा के मामला खत्म कर दिया। ये यूपी समझ लिया इसको भैया कि गाय का नाम लोगे और इनको फंसा दिया जाएगा, लेकिन ऐसा तो है नहीं, है ना कि गाय का नाम लेके फंसा दिया जाए किसी को भी। तो बस आराम से क्वेश्चन को समझो। यहाँ पे बाबा ए है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे सी है और यहाँ पे डी है। हुआ क्या, ए ने 18 गाय 4 महीने के लिए रख दिया, बी ने 25 गाय 2 महीने के लिए रख दिया, सभी का इन्वेस्टमेंट टू टाइम दे दिया, बस हमें प्रॉफिट ही निकालना, मतलब खर्चा ही हमें निकालना है। सी ने 28 गाय 5 महीने के लिए रख दिया, डी ने 21 गाय 3 महीने के लिए रख दिया। अब देखो सभी में कुछ कट पिट रहा है क्या? देखिए भाई 2 से कट रहे हैं क्या सभी? 2 से सभी तो नहीं कट रहे हैं, कुछ नहीं कट रहा, जाने दो ऐसे। अट्ठारह चौके बहत्तर, पच्चीस दूना पचास, अट्ठाईस पच्चीस, पांच अट्ठे चालीस आ गया चार, और पांच दूनी दस, चार चौदह, एक सौ चालीस और इक्कीस त्याय तिरसठ, ये हमारे पास रेशियो बन गया। ठीक, ए का जो खर्चा है वो सात सौ बीस रुपए का है, यानी ए का जो बहत्तर रेशियो है, इस बहत्तर रेशियो की वैल्यू बराबर सात सौ बीस है, यानी एक रेशियो की वैल्यू दस आ गई। बस यही क्वेश्चन का खात्मा था। एक रेशियो की वैल्यू दस आई, टोटल किराया पूछा, टोटल जोड़ लो भाई, तो हमने बहत्तर पचास, एक सौ चालीस और पचास, एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे, बहत्तर और तिरसठ सबको जोड़ लो, तीन दो पांच, देखो भाई तीन दो पांच और नौ सात सोलह और सोलह छह बाईस, हाथ में आया दो, दो और एक तीन, तीन सौ पच्चीस रुपये आ गया। टोटल खर्चा तीन सौ पच्चीस। अगर एक रेशियो की वैल्यू दस तो तीन सौ पच्चीस रेशियो की वैल्यू साढ़े बत्तीस सौ रुपया। बोलो भाई लोग, समझ में आया? लगा आसान कि हाँ सर जी यार ये तो वाकई आसान है, हम कहाँ ही बार बार चले जा रहे हैं, इतने आसान आसान क्वेश्चन अगर आ रहे हैं तो हम कहाँ ही बार बार चले जा रहे हैं। बोलो हाँ या ना? बोलो क्लियर समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा पार्टनरशिप का? देखो हमने अभी पांच छह क्वेश्चन सॉल्व कर लिए पार्टनरशिप में, और मुझे नहीं लगा कि ऐसा कोई भी क्वेश्चन रहा ना जिसमें ये इन्वेस्टमेंट टू टाइम बराबर प्रॉफिट आपका नहीं लगा हो ऐसा क्वेश्चन। और पूरा पार्टनरशिप में आपको अभी सॉल्व करा दूंगा। अभी आपको मैं कमीशन वाले क्वेश्चन भी यहाँ पे कराऊंगा, जहां पे होता क्या था वो चीजों को डिवाइड करते हैं। जैसे किसी ने दान दे दिया भाई, पूरा प्रॉफिट हुआ था, मैंने कहा यार मैं भगवान का पुजारी हूं, मुझे पांच परसेंट दान देना, अब बताओ कैसे कर पाएंगे वो क्वेश्चन। जो सक्रिय और आपका एक्टिव और नॉन एक्टिव वाला वो मैं पेड कोर्सेज में पढ़ा दूंगा कि वो कैसे निकालते हैं, तो आपको वो भी कंप्लीट समझ में आ जाएगा। आओ अगले क्वेश्चन पर जरा देखते हैं भाई क्या कहता है अगला क्वेश्चन, ध्यान से जरा पढ़ो। तीन साझेदार एक व्यवसाय में लाभ को इतने इतने के अनुपात में डिवाइड करता है, अगर सभी क्रमशः चौदह महीने, आठ महीने और सात महीने के लिए साझेदार है तो निवेश का अनुपात बताओ। हमें इन्वेस्टमेंट बताना है और ये प्रॉफिट का रेशियो दे रखा है, ये टाइम दे रखा है, इन्वेस्टमेंट बताना है। जरा फॉर्मूला बताओ, इन्वेस्टमेंट टू टाइम बराबर प्रॉफिट, क्या बताना है हम लोगों को? इन्वेस्टमेंट बताना होगा क्या? प्रॉफिट डिवाइड बाय टाइम। समझ पाए कि नहीं समझ पाए? तो प्रॉफिट पहला पांच, पहले का टाइम चौदह महीना, प्रॉफिट दूसरे का सात, टाइम आठ महीना, आठ टाइम सात महीना। तो मैंने सोचा भाई सभी को काटना पीटना है तो छप्पन सभी का एलसीएम आ जाएगा, चौदह आठ और सात का छप्पन आ गया एलसीएम। चलो छप्पन से सब में मल्टीप्लाई कर दो, ठीक, छप्पन से सभी में मल्टीप्लाई हो गया। बोलो समझ में आया कि नहीं आया, क्यों? हाँ ठीक है, तो चौदह चौका छप्पन, आठ सत्ते छप्पन, सात अठे छप्पन, यानी ये आ गया पांच चौका बीस, सात सत्ते उनचास और आठ हजार चौसठ, यानी इनका जो इन्वेस्टमेंट का रेशियो आ गया वो ये आ गया। हमेशा ये नहीं सोचना कि हमेशा हमसे प्रॉफिट ही पूछेगा, हमसे कभी टाइम भी पूछ सकता है। जैसे मैंने आपको दूसरा क्वेश्चन करा था जहां टाइम पूछा गया था, अगला क्वेश्चन यहां पे कराया, यहां पे हमसे इन्वेस्टमेंट पूछा गया, कहीं हमसे प्रॉफिट पूछा जाएगा, कुछ भी पूछा जाएगा, बस एक फॉर्मूला याद रखना है, इन्वेस्टमेंट टू टाइम बराबर प्रॉफिट। माता का नाम लो, क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर लो। बोलो हाँ या ना। सबको यहां तक की सारी बातें समझ में आ रही हैं? कोई परेशानी है, कोई दिक्कत है कि सर जी ये नहीं समझ में आया, वो नहीं समझ में आया? सबको हर एक क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा, बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक पूरा का पूरा समझ पा रहे होगे, बिना किसी प्रॉब्लम का, बिना किसी दिक्कत का हर एक कॉन्सेप्ट को समझ पा रहे होगे। देखो जो एक बजे वाली क्लास चल रही है उसको बिल्कुल ही मिस मत करिए, है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, one of the most important class की कैटेगरी में वो आ रहा है। डेली इसको तीस हजार से ज्यादा बच्चा देख रहा है, आप भी उसको जरूर देखिए, अगर नहीं देख रहे होगे तो लाइव तो जरूर देखा करो ताकि कुछ सुधार हो पाए आपकी स्पीड में। अगला क्वेश्चन आते हैं, इस पे जरा नजर घुमाते हैं, बताओ क्या है। अनु और भारती एक व्यापार में बीस हजार और चौबीस हजार का इन्वेस्टमेंट कर दी। भारती आठ महीने के बाद अपनी राशि लेकर व्यापार छोड़ दी। अब कुल मुनाफा हुआ पहले साल के अंत में सोलह सौ बीस का। अनु को कितना मिला होगा? मुझे तो नहीं लगता ये आप नहीं कर पाओगे। जरा सब लोग सॉल्व करो और बताओ भाई क्या हो पाएगा। एकदम इजी क्वेश्चन है, एकदम आसान क्वेश्चन है, सॉल्व करने की कोशिश करो, बताओ भाई क्या हो पाएगा, कैसे कर पाएंगे। सोचो जरा सा कि हाँ सर कैसे कर पाएंगे, क्या हो सकता है इस क्वेश्चन में और भी, और हम कैसे कर पाएंगे इस क्वेश्चन को। और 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 बताइए, और बताइए। अब तो गलत ना हो भैया, अब एकदम गलत ना हो, सब आराम से एकदम कर लो और आराम से तहलका मचा के बता दो भाई क्या कहता है। अनु और भारती, ए और बी सीधे सीधे लिख दिया जाए, अनु और भारती का नाम आ गया तो ए और बी लिख दो। देखो पहले से ही आप रेशियो को काट लो, आपको पता है नीचे बीस हजार और चौबीस हजार लिखोगे तो ये जीरो आप काटोगे, तो हमने पहले ही काट दिया, तीन जीरो तीन जीरो काट दिया। चार पंचे बीस और चार छक्का चौबीस, यानी जो इनका इन्वेस्टमेंट का रेशियो रहा होगा वो पांच और छह का रहा होगा। धीरे धीरे प्रैक्टिस से आपको आने लगेगा कि कैसे हम और क्वेश्चन को छोटे से छोटा बनाएं, आसानी से आसानी से कैसे सॉल्व करें। आपने ऑलरेडी देख लिया है कि हम उसको काट रहे हैं, तो सीधी सी बात तो पहले ही क्यों ना काट दिया जाए। भारती ने आठ महीने के बाद अपना पैसा वापस ले लेने, इन्होंने पैसा आठ महीने के लिए लगाया और पहले साल के अंत में मुनाफा हुआ, यानी कुल इन्होंने बारह महीने के लिए लगाया होगा। ठीक, अब जरा देखो काटो पीटो दोनों में कुछ कट पिट रहा है। छह से काटा छह दूनी बारह, दो से काटा दो चौका आठ, यानी जो इन्वेस्टमेंट का रेशियो आ गया, उनके जो प्रॉफिट का रेशियो वो पांच और चार है। कुल लाभ हुआ सोलह सौ बीस का, पांच चार नौ रेशियो की वैल्यू आ गई सोलह सौ बीस।
और अनु का लाभ पूछा गया, यानी अनु को मिला है पांच रेशियो, तो पांच की वैल्यू बतानी है, तो सोलह सौ बीस बटे नौ इंटू पांच, नौ एक नौ, नौ अठे बहत्तर, अठारह पच्चीस नब्बे, यानी अनु का जो पैसा है वो नौ सौ रुपए का। बस क्वेश्चन खत्म। इनका नौ सौ तो उनका सात सौ बीस, खत्म हो जाएगा। देखो भाई सभी लोग एक बार समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा, कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे? अगर मैंने ऐसा क्वेश्चन आपको दिया भी तो कर पाओगे? लग रहा है आसान है, एकदम इजी लग रहा है ना कि हाँ सर जी वाकई यार पेपर तो क्वेश्चन तो आसान हो गया है, मतलब कुछ है नहीं ऐसे क्वेश्चन में, खाली आपको समझना है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन जरा दिमाग घुमा के देखिए कि कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे भाई, एकदम आराम से देखना। आओ जरा इस क्वेश्चन पे, ये बढ़िया क्वेश्चन है। हुआ क्या, पांच प्रतिशत का इन्होंने कर दिया दान, ए और बी के द्वारा निवेश किया गया है वो तीन और दो के अनुपात में, पांच परसेंट का दान करते हैं और ए को कुल लाभ में से पचासी सौ पचास रुपया मिलता है। अब ये कहता है कि टोटल प्रॉफिट कितने का रहा होगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। बताओ भैया कैसे कर पाओगे। या एक और मैं यही क्वेश्चन आपको इसी टाइप का दे देता हूं जो कि ये है, दो साझेदार थे, पचास हजार और सत्तर हजार रुपया लगाकर व्यापार को आरंभ करें, जितना प्रॉफिट हुआ सत्तर परसेंट को तो आपस में बराबर बांट लिया, जितना सत-, जितना भी मानो हमें सौ रुपया मिला होगा तो सौ में से सत्तर तो मैंने बराबर बांट लिया, बचा हुआ जो तीस परसेंट था मैंने उसको जिस अनुपात में हमने पैसा लगाया था उसी अनुपात में बांटा, और इन सब के बाद जो हमें प्रॉफिट हुआ, मतलब जो हुआ वो एक को दूसरे से एक सौ अस्सी रुपए ज्यादा मिला। ये बताओ कि टोटल प्रॉफिट कितना रहा होगा। ये दोनों क्वेश्चन बड़े शानदार है, बड़े जबरदस्त है और बड़े जिंदाबाद है, और करने में भी बड़े जबरदस्त तरीका मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आज नहीं, कब, कल पता चलेगा। आज आपको ये क्वेश्चन को दोनों स्क्रीनशॉट लीजिए, जहां भी आपको इसका बेहतरीन मेथड मिलता है उस मेथड को जाइए, देखिए, सर्च करिए, खुद प्रैक्टिस करिए और देखिए आपको आ रहा है कि नहीं आ रहा वो मेथड समझ में। बहुत शानदार क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। संडे को सुबह नौ बजे इसकी वीडियो आएगी, किस तरीके से इस बड़े वाले क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे और समझेंगे कि कितना आसान है ये क्वेश्चन। पक्का है? चलो तो आज के लिए बस इतना ही। पार्टनरशिप का ये पार्ट यहीं पे होता है खत्म। पच्चीस मिनट की वीडियो थी, मजा जरूर आया होगा और कॉन्सेप्ट जरूर क्लियर होगा। सेम ये क्वेश्चन भी उसी कॉन्सेप्ट पर लगेगा, मैं इसी वजह से छोड़ रहा हूं ताकि कम से कम आप खुद पर थोड़ा सा मेहनत करो। ओके है, चलो thank you so much, bye bye, good night, take care. जो नया बच्चा होगा सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकॉन पर जरूर क्लिक करिएगा। तब तक के लिए bye bye, good night, take care, thank you so much guys.